दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं Urmilesh. उत्तर प्रदेश का चुनाव अब दिलचस्प मोड़ पर आ गया है। अभी कुछ ही सप्ताह पहले तक ये कहा नहीं जा सकता था कि इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी, जो सत्ताधारी दल है वहां का और देश का भी, उसको कोई गंभीर विपक्षी चुनौती मिल पाएगी। ये अटकलें लगाई जा रही थी कि क्या ऐसा सिनेरियो आएगा, क्या नए ढंग के पोलराइजेशन, नए ढंग के समीकरण, इक्वेशंस क्या इमर्ज करेंगे। लेकिन दोस्तों अब ये कहा जा सकता है कि उत्तर प्रदेश की सियासत में ऐसे समीकरण अब सामने आ गए हैं, वो आकार ले चुके हैं जिनसे बीजेपी के लिए मुश्किलात बढ़ गई हैं। बीजेपी जो पहले चुनौती विहीन अपने को समझ रही थी, दरअसल वो अंदर से परेशान है। उसके अंदर डिस्परेशन दिखाई देता है, घबराहट, बेचैनी। भले उसके नेता बहुत तीखी तीखी बातें करते हों, बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हों, अजीब अजीब तरह के नारे लगाते हों, लेकिन उनमें एक घबराहट है। घबराहट इसलिए मैं कह रहा हूं दोस्तों कि अभी दो सप्ताह से उत्तर प्रदेश और देश के बड़े अखबारों को अगर आप देखिए, टेलीविजन चैनलों को पर नजर डालिए, तो अब तक दो सप्ताह से लगातार हाईवे, एक्सप्रेसवे, सिंचाई, बिजली, पानी, दो सौ रुपए, दो हजार रुपए, मुफ्त का राशन बांटना, ये तमाम स्कीम्स के विज्ञापन अखबारों में अटे पड़े थे। ऐसा लगता था कि योगी महाराज की सरकार जो है वो सिर्फ विकास के नारे पर ये चुनाव लड़ लेगी। लेकिन डिस्परेशन देखिए, ये काम नहीं किया जमीन पर। क्यों? क्योंकि नारे तो नारे होते हैं, शब्द शब्द होते हैं, जुमले जुमले होते हैं, जमीन पर असलियत कुछ और थी। लोगों ने उन, उन अखबारों में, उन टेलीविजन चैनलों में जो विज्ञापन देखे उन पर उन्होंने मुस्कुराकर वो आगे बढ़ गए। तो अब क्या हुआ? अब ये हुआ कि अब फिर से अस्सी बनाम बीस की बात की जा रही है, जोड़ने की बात हो रही है, तोड़ने की बात हो रही है समाज को। तो ये जो चीजें हैं ये बताता है कि वाकई सत्ताधारी दल में बेचैनी है, घबराहट है। उसको अनुमान नहीं था। पहले उसको लगता था कि हिंदू मुसलमान नहीं करना पड़ेगा, भारत पाकिस्तान नहीं करना पड़ेगा, चुनाव वो केवल विकास के तथाकथित नारे पर जीत जाएगी, जुमलों पर जीत जाएगी।
हाईवे और एक्सप्रेसवे पर हवाई जहाजों को और फाइटर प्लेन्स को उतार करके जो खूब प्रोपेगेंडा किया गया था टीवी चैनलों के ज़रिए, उनको दिखा दिखा कर वो जीत जाएगी सरकार, चुनाव। लेकिन अब मुश्किलात बढ़ गई हैं। क्यों? ये डिस्परेशन क्यों है? और माफ़ कीजिएगा, पंजाब में जो घटनाक्रम सुरक्षा को लेकर हुआ माननीय प्रधानमंत्री के दौरे में, वो ठीक है, वो सुरक्षा चूक थी, मैं भी मानता हूँ। लेकिन जान को खतरा, फिर अंतर्राष्ट्रीय साजिश, खालिस्तानी षड्यंत्र, ये सब कुछ जो किया गया था, वो पंजाब में चुनाव के लिए नहीं किया गया था। दुनिया जानती है कि पंजाब के चुनाव में बीजेपी का कोई स्टेक नहीं है। दरअसल वो जो किया गया था, वह भी डिस्परेशन में ही, जो उस पर इतनी पॉलिटिक्स की गई। मैं सुरक्षा चूक की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं उस पर प्रोपेगेंडा की बात कर रहा हूँ, महामृत्युंजय जग की बात कर रहा हूँ, वो सब यूपी और उत्तराखंड के चुनाव के लिए किया गया था। सीमा पर कुछ होता है, पोलराइजेशन यूपी में, बिहार में कराया जाता है। उसी तरह से पंजाब में कुछ घटना घटी, चूक हुई, मान लिया, लेकिन उस पर जो इतना बड़ा बावेला मचाया गया, वो सिर्फ़ उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के चुनाव के मद्देनजर किया गया। लेकिन उसका भी असर नहीं, उसका भी असर नहीं। अगर असर होता तो उत्तर प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के दिग्गज नेता योगी महाराज की सरकार के वरिष्ठतम मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य दल बल के साथ बीजेपी छोड़ते नहीं। चुनाव से ऐन पहले कैबिनेट मंत्री, बड़े कैबिनेट मंत्री, जिनकी बेटी मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट है, जिनके पास तेरह चौदह विधायक हैं, जिसमें कुछ विधायक ऑलरेडी इस्तीफा दे चुके हैं, कुछ देने वाले हैं, और मेरी जानकारी में एक कैबिनेट मंत्री भी इस्तीफा देने वाले हैं। तो यह सब नहीं होता। पिछले कई सालों से उत्तर प्रदेश की राजनीति में स्वामी प्रसाद मौर्य जी को रामविलास पासवान कहा जाता है। दिवंगत रामविलास पासवान को अक्सर सियासत में मौसम विज्ञानी कहा जाता था। हमारे बड़े आदरणीय नेता थे, महत्वपूर्ण दलित समाज से आए हुए नेता थे, बहुत जनाधार उनका है बिहार में। लेकिन उनके बारे में अक्सर ये जुमला खूब प्रचलित था कि वो मौसम विज्ञानी है। जो पार्टी चुनाव में जीतने वाली होती है वो उधर की तरफ़ चले जाते हैं। तो स्वामी प्रसाद मौर्य के बारे में भी कहा जाता है कि वो पिछले कुछ दशकों से मौसम विज्ञानी बने हुए हैं उत्तर प्रदेश में। पिछली बार बीएसपी छोड़कर वो ऐन मौके पर बीजेपी में चले गए। उनको समाजवादी पार्टी अपने पास बुला रही थी, मुझे अच्छी तरह याद है। 2016-17 में भी उनसे संपर्क साधा सपा ने कि आप उनके साथ आ जाइए, बहुत मजबूती रहेगी सपा की। सपा में वो नहीं गए, वो बीजेपी में गए, चुनाव जीते, मंत्री बने।
और अब वो सपा में चले गए, बीजेपी छोड़कर। तो ये बार बार छोड़ने वाले नेता नहीं है। ये भी मैं नहीं कह सकता हूं कि ये ट्रेडिशनल दल बदलू हैं, लेकिन दो तीन बार तो कर चुके। तो ऐसी स्थिति में मुझे ऐसा लगता है कि जरूर माहौल बदल रहा है और समाज में नीचे से बदल रहा है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि शरद पवार ने यह डिफेक्शन कराया। मेरी जो जानकारी है दोस्तों, ये शरद पवार जी ने इनडायरेक्टली कोई बात की हो अलग बात है, उनके लोगों ने बात की हो अलग बात है, लेकिन सच्चाई यह है कि गाजियाबाद से गाजीपुर तक और प्रतापगढ़ से लेकर के मेरठ तक जिस समुदाय से आते हैं स्वामी प्रसाद मौर्य, उस समुदाय के बड़े हिस्से में बीजेपी से डिससेटिस्फैक्शन जो है उसका रिफ्लेक्शन है उनका जो फैसला। तो वो उत्तर प्रदेश में अपने समाजों के दबाव के कारण बीजेपी से अलग हुए हैं, ये सिर्फ किसी सियासतदान के कहने पर अलग नहीं हुए हैं। जो मेरी जानकारी है, बहुत सारे ब्यूरोक्रेट्स पिछड़े वर्ग के, बहुत सारे रिटायर्ड लोग, आम किसान, ये लोग उन पर दबाव डाल रहे थे कि आप उस पार्टी को छोड़िए जो पार्टी और जो सरकार जाति के आधार पर जनगणना तक नहीं होने दे रही है, जो ईडब्ल्यूएस के नाम पर तो आरक्षण के लिए बहुत सारी सुविधाएं दे रही है, लेकिन जो पिछड़ों का आरक्षण है उसको कुंद करती जा रही है। नौकरियों का हाल बहुत बुरा है। और दोस्तों, लोगों को नहीं मालूम है कि उत्तर प्रदेश इस समय इंप्लॉयमेंट जनरेशन में बहुत बुरी तरह फिसड्डी बना हुआ है और इसके सबसे बड़े विक्टिम पिछड़े वर्ग और दलित वर्ग के लोग हैं। क्यों? क्योंकि दलित और पिछड़े वर्ग में पढ़ाई के प्रति नई लगन जो दिखी है वहां के नौजवानों में, तो वो पहली दूसरी पीढ़ी के वे लोग हैं जो पढ़कर आ रहे हैं बाजार में रोजगार के लिए। लेकिन रोजगार में उनके लिए क्या है, अब आपको मैं बताऊं, जो टोटल वर्किंग एज पॉपुलेशन है उत्तर प्रदेश की, टोटल वर्किंग एज पॉपुलेशन यानी ऐसी आबादी जो रोजगार के योग्य है, उसमें अगर देखा जाए तो 35 से 35.5 परसेंट जो था 2016 में इंप्लॉयमेंट था, यानी जितने लोग रोजगार के योग्य थे उसमें 35.5 प्रतिशत 2016 में थे रोजगार में, रोजगार मिला हुआ था। आज की हालत यह है कि सिर्फ बत्तीस दशमलव सात नौ परसेंट है 2021 के दिसंबर महीने में, यानी आबादी जो रोजगार के योग्य है उसमें रोजगार जो की हिस्सेदारी जिनकी है, जो अभी रोजगार में है, उनकी संख्या बढ़ने के बजाय घटी है। अब मोदी जी दो करोड़ कहते थे, योगी जी न जाने क्या क्या कहते थे रोजगार के बारे में। अभी भी अखबारों में विज्ञापन छप रहे हैं, लेकिन वो विज्ञापन में जो बातें कही जा रही हैं वो असलियत से दूर है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के आंकड़े से ये आंकड़े जो आए हैं उन्हीं से लिया गया है, और इन आंकड़ों में सरकार से जो आंकड़े प्राप्त होते हैं उसके आधार पर एक थिंक टैंक ने ये आंकड़े दिए हैं कि उत्तर प्रदेश में रोजगार कम हुआ है। तो ये जो डायरेक्ट इन्फ्लुएंस करने वाला, प्रभावित करने वाला, इंपैक्ट डालने वाला पहलू है, वो सर्वाधिक दलित और ओबीसी पर है। यही कारण है कि ओबीसी में भारी फूट पड़ रही है। ऑलरेडी किसान आंदोलन के कारण पश्चिम उत्तर प्रदेश में जो जाट पॉपुलेशन है, जिसका वोट पिछली दफा भारतीय जनता पार्टी को काफी बड़ी मात्रा में मिला था, वो ऑलरेडी छिटक चुका है। ऐसी स्थिति में जो गैर यादव ओबीसी उत्तर प्रदेश का है, अगर उसमें बड़ा विभाजन हो जाता है और जो होता नजर आ रहा है, तो अब आप सोचिए कि भारतीय जनता पार्टी की स्थिति क्या होगी। keshav prasad maurya कहां से पिछड़े वर्ग का चुनाव में वोट दिलवाएंगे? keshav prasad maurya मौर्य समाज के सर्वस्वीकार्य नेता नहीं है, वो बीजेपी के नेता हैं और बीजेपी पिछड़ों की पार्टी कभी नहीं रही। उसने पिछड़ों के वोटों को बहुत मैनिपुलेट किया, राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद विवाद के नाम पर और कम्युनल एजेंडे के नाम पर, तरह तरह के प्रलोभनों के नाम पर। लेकिन अब तो 2014 से केंद्र में सरकार है, 2017 से राज्य में सरकार है, अब आखिर क्या प्रलोभन देकर वो उनको फिर से अपने पास रखेगी? तो कुल मिलाकर दोस्तों, ये जो 300 यूनिट बिजली फ्री देने का सपा का नारा है, किसानों को बहुत लुभाने वाला है। दूसरी बात कि गांव में जो कहा गया 80 बनाम 20, इससे भी लोगों में नाराजगी पैदा हुई कि ये बार बार कभी मंदिर मस्जिद, कभी हिंदू हिंदू मुसलमान, कभी पाकिस्तान हिंदुस्तान पाकिस्तान, ये क्यों किया जाता है? इसके अलावा दोस्तों एक बात और जो लोगों को लोगों की नाराजगी का कारण बना, और वो था खेती बाड़ी का चौपट किया जाना लावारिस पशुओं को के कारण। तो लावारिस जो पशु उत्तर प्रदेश में बड़े पैमाने पर सरकार की नीतियों के कारण खेतों को चर रहे हैं, फसलों को बर्बाद कर रहे हैं, ये सारी की सारी किसान जातियां, शाक्य, मौर्य, ये सारे के सारे लोग उससे नाराज हो गए। और इसके अलावा जो ये जो नेता हैं, नौकरी नहीं है, सब कुछ नहीं है, इसके अलावा जो नेता अपने समाजों का मन मिजाज समझकर जो टूट रहे हैं और सपा की तरफ जा रहे हैं, उससे सपा अचानक मजबूती उसको मिली है। और समाजवादी पार्टी जो अभी तक काफी पीछे दिखाई दे रही थी, उसके नेताओं का कॉन्फिडेंस दोबारा वापस आया है।
लेकिन मैं फिर कहता हूं कि आज की तारीख में भी चुनाव की मशीनरी को लेकर बीजेपी के पास भले ही सोशल बेस कम हो गया है, उसका वोट बैंक बिखर गया है, काफी हद तक टूट गया है, खासकर गैर यादव पिछड़े वर्ग का, लेकिन उसके पास अभी भी चुनाव मशीनरी बेमिसाल है। बूथ बूथ पर, ब्लॉक ब्लॉक पर, गांव गांव पर उसके लोगों के पास, उसके लोगों का उसके पास बहुत बड़ा एक समूह है जो आरएसएस की तरफ से है। तो उनके पास चुनाव मशीनरी जो है अनपैरेलल है और वो समाजवादी पार्टी के पास नहीं है। बीएसपी कांग्रेस तो खैर काफी पीछे हैं उत्तर प्रदेश के चुनावी इस दंगल में। तो ऐसी स्थिति में अगर समाजवादी पार्टी चुनाव मशीनरी के स्तर पर इन नए तमाम सामाजिक जो वर्ग आए हैं, सोशल जो फोर्सेज आई हैं, सबको लेकर एक जल्दी से जल्दी चुनाव मशीनरी के स्तर पर काम नहीं करते तो बीजेपी कमजोर होने के बावजूद भी कुछ नए गुल खिला सकती है, क्योंकि वैसे ये चुनाव कोरोना दौर में हो रहा है और बहुत सारी बंदिशें हैं लोगों के निकलने पर, लोगों की निगरानी करने पर, बहुत सारे फैक्टर्स काम करेंगे इस चुनाव में। तो ये कुल मिलाकर मैं दोस्तों आज कहना चाहता था। और बिल्कुल चलते चलते डिस्परेशन का एक सबब और है कि टेलीविजन चैनल अब भी बीजेपी को जिताते हुए सर्वे दिखा रहे हैं। अभी हाल में एक चैनल ने एक एजेंसी के जरिए सर्वे कराकर एक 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 ओपिनियन पोल दिखाया, जिसमें उन्होंने बताया कि बीजेपी की सीटें तो गिर रही हैं, वो 223 और 235 बता रहे हैं, सपा को 145, 157 बता रहे हैं, लेकिन वोट परसेंट जो उत्तर प्रदेश में बीजेपी का है वो 2017 से भी ज्यादा दिखा रहे हैं। अगर ये वो गलती न किए होते तो थोड़ा बहुत उनके चुनाव सर्वे को कोई स्वीकार भी कर लेता या लोग कहते कि चलो इस पर बात कर लो। लेकिन 2017 का वोट परसेंटेज, जबकि जाट उनसे अलग हो चुका है, गैर यादव ओबीसी काफी हद तक टूट चुका है, तो 41.4 परसेंट अगर 2017 में था तो 2022 में 41.5 परसेंट कैसे आएगा? इसी से साबित होता है कि ये चुनाव सर्वे भी डिस्परेशन में प्रेडिक्ट किए जा रहे हैं और पोल पोल कराए जा रहे हैं और इसके अलावा इनको बड़े-बड़े टीवी चैनलों पर दिखाया जा रहा है ताकि जनता को फिर बीजेपी की तरफ खींचा जा सके। ये भी दरअसल ओपिनियन पोल नहीं है, ये ओपिनियन जनता में क्रिएट करने के हथकंडे हैं। और ये मैं खुल के आज से नहीं, बहुत पहले से ओपिनियन पोल के बारे में कहता रहा हूं। तो आज दोस्तों इतना ही कहना था कि उत्तर प्रदेश की लड़ाई दिलचस्प मोड़ पर आ गई है और अगर विपक्ष जो है चुनाव मशीनरी अपनी मजबूत करे और जो पहले से मजबूत बीजेपी की चुनाव मशीनरी है उसके आसपास अगर अपनी मशीनरी को ले आवे तो इस चुनाव का रंग बदल सकता है, इस चुनाव के नतीजे दिलचस्प हो सकते हैं। तो बस आज इतनी ही सी बात। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।